Good morning everyone, welcome to my channel Archana's blue house blog. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। अभी सुबह के पौने पाँच बज रहे हैं। चलिए मैं आज मॉर्निंग की व्यू आप लोगों को दिखाती हूँ। मैं उठ चुकी हूँ पौने पाँच बजे और देखिए अभी बाहर का कितना अच्छा लग रहा है देखने में। लाइट्स वगैरह भी जल रहे हैं, कुछ लोग अभी रनिंग भी कर रहे हैं। ये अंकल जी लोग इतने सुबह में उठ जाते हैं, माय गॉड, साढ़े चार बजे से ही ये लोग चलना शुरू कर देते हैं। और अभी मैं एक ग्रुप दिखाऊंगी, उन लोगों को मैं ज्वाइन की हुई हूँ। मतलब इतना मस्त है ना, मैं क्या बताऊँ। रोज़ सुबह ये लोग साढ़े चार से रनिंग शुरू कर देते हैं। ये देखो तीन लोग हैं ना, इन लोगों के साथ मैं भी और एक दो लोग जुड़े हुए हैं, सब रनिंग करते हैं। मैं तो लेट हो जाती हूँ थोड़ी सी। अब मैं थोड़ी सी पानी पी लूँ क्योंकि सुबह में मैं खाली पेट और बासी मुँह ही पानी पीती हूँ। डॉक्टर शालिनी को मैं फॉलो करती हूँ यूट्यूब पर, उन्होंने ये बताया था कि खाली पेट बासी मुँह ही पानी पीना चाहिए, कम से कम ढाई सौ ग्राम। और ये रहा मेरा बेड बिखरा हुआ है, मैं जस्ट उठी हूँ। तो अब हम सबसे पहले अपने रूम को सही करेंगे, उसके बाद फिर जो डेली का जो भी काम है मैं फ्रेश व्रेश होने जाऊँगी। पहले मैं अपने बेड को उठने के साथ मैं अपने बेड को क्लियर करती हूँ, उसके बाद ही मैं फिर कुछ करूँगी। ये मैं आ गई हूँ अपने लिविंग एरिया में, लाइट जला दी हूँ, पूरा अंधेरा लग रहा था। और दर्शन कर लीजिए आप लोग भी गणपति बप्पा के, सुबह का प्रणाम करके फिर मैं इधर सारा जो भी काम है वो सारा निपटाऊंगी, उसके बाद रनिंग के लिए जाऊंगी। अब मैं निकल चुकी हूँ वॉक के लिए, थोड़ी देर वॉक करूँगी क्योंकि रनिंग के पहले वार्म अप ज़रूरी होता है, तो इसलिए मैं पहले एक दो राउंड मार लेती हूँ सोसाइटी के, उसके बाद फिर मैं रनिंग करती हूँ। रनिंग करने से पहले तो वार्म अप ज़रूरी होता है ना। तो ये रहा मेरा रनिंग का, मैं थोड़ा बहुत आपको दिखा रही हूँ जो मैंने सूट करवाया हुआ था। उसके बाद फिर रनिंग के बाद फिर मैं थोड़ा सा वार्म अप करती हूँ। आज मैं आप लोगों को लेकर चलती हूँ हमारे सोसाइटी के लॉन टेनिस एरिया में, जो फिफ्थ फ्लोर पे टेरेस के ऊपर में है। और आप देखो यहाँ पर कितना लंबा चौड़ा सा है ना, दो लोग यहाँ पर खेल भी रहे हैं। ये दोनों पर डे आते हैं, मैं इनको बराबर देखती हूँ। जैसे हम लोग रनिंग वगैरह करते हैं, वॉकिंग करते हैं, तो ये यहाँ खेलने के लिए आ जाते हैं। लेकिन ये एक तरह से एक अच्छा एक्सरसाइज भी है, खेलने से सही होता है मेरे को। अब मैं आ चुकी हूँ घर और अपना डेली वर्कआउट सेशन स्टार्ट मेरा हो चुका है, वो मैं कर रही हूँ। एक एक करके सारे स्टेप्स करना है। ये स्टेप जो है आप लोग भी अगर ट्राई करोगे तो फ़ायदा होगा इससे। मैं जो भी शेयर कर रही हूँ स्टेप्स वगैरह, आप देख करके, ज़रूरी नहीं है कि आप मॉर्निंग में ही करो, आपको अगर टाइम मिलता है इवनिंग के टाइम भी आप कर सकते हैं तो वो भी सही रहेगा। बस यही होना चाहिए कि खाना खाने के चार घंटे के बाद आप ये स्टेप करें जो भी मैं कर रही हूँ, तो इससे अच्छा लाभ मिलेगा आपको, आपकी इम्यूनिटी पावर भी स्ट्रांग होगी। देखने में थोड़ा सा इजी लग रहा है बट है थोड़ा टफ ये।
बट एक दो बार आप अगर कर लोगे तो सारे स्टेप्स इजी वे में आपसे होते जाएगा। अब मेरा सेशन यहाँ हो चुका है ख़त्म। अब समय देखिए टाइम क्या हो रहा है यहाँ, सात पैंतीस। अभी इतने देर तक तो मैं थक के बिल्कुल चूर हो चुकी हूँ। अभी मेरा सब्जी वाला भी सब्जी दे करके गया हुआ था। चलिए देखते हैं कि मैं क्या क्या ली हूँ, आज आप लोगों से शेयर करती हूँ। ये रहा एक के जी एप्पल, ढाई सौ रुपये के जी मिला है और पनीर दो सौ साठ रुपये किलो। ऐसे मैं अमूल के पनीर लेती थी, लेकिन इस बार वो उन्होंने बोला कि मैडम ट्राई करो अच्छा लगेगा। और टमाटर साठ रुपये किलो, ब्रेड ब्राउन ब्रेड तो थर्टी रुपीज़ मिलता है, हर जगह शायद वही रेट होगा। मशरूम एक पैकेट चालीस के, तो अस्सी के दो मशरूम हुए। शिमला मिर्च है यहाँ अस्सी रुपये के शिमला मिर्च और जिंजर गार्लिक, ये जो हर जगह नॉर्मल वही रेट है, सब जगह वही रेट चल रहा है। कुछ नींबू में ले ली थी, साठ रुपये किलो नींबू यहाँ दे रहा था, नींबू पता नहीं क्यों इतना महंगा है। और पपीता, पपीता यहाँ पर वही पैंतीस चालीस के हिसाब से देता है। तो सारी सब्जी वगैरह फल वगैरह मुझे आसानी होती है मंगाने में, यहाँ पास में ही है। और आलू और प्याज जो है, प्याज आलू तो थर्टी फाइव थर्टी ऐसे ही दे रहा है और प्याज ट्वेंटी फाइव रुपीज़ करके दे रहा है। तो मंगा करके मैं रख लेती हूँ एक बार तो अच्छा रहता है। मैं परेशान बार बार कौन जाएगा लाने के लिए, तो उन्हीं लोगों से बोल करके मंगा लेती हूँ। सारे सब्जियों को मैं अलग अलग रख दूँगी और फिर एक एक करके सबको धो लूँगी, क्योंकि बिना धोए तो रखना नहीं है। अभी तो कोविड का जैसा चला हुआ है तो पता ही है। ऐसे भी जनरली पहले भी बिना धोए सब्जी फल तो मैं रखती नहीं थी। तो थोड़े बहुत बर्तन थे सिंक में, मैं सोची धो लूँ पहले, उसके बाद फिर सब्जी धोने में सही रहेगा। तो यहाँ मैं सारे सब्जियों को एक एक करके धो करके थोड़ी देर के लिए बाहर छोड़ दूँगी, हवा लगेगा, उसके बाद फिर मैं फ्रिज में रख दूँगी। तो उसके बाद धीरे धीरे करके जो जो ज़रूरत पड़ता है अपना खाते जाइए, बार बार परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आलू वगैरह भी मैं धो करके ही रखती हूँ, बस प्याज है जिसे धो नहीं सकती। अब मैं जाऊँगी शावर लेने, शावर लेकर के मैं आ चुकी हूँ यहाँ अपना ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। अभी मैं बना रही हूँ सैंडविच, जिसमें मैं चीज़ और पनीर के कुछ स्लाइस पहले से ही सेट करके रखी हुई हूँ, ये आप देख लीजिए। और थोड़े से टोमेटो सॉस और मेयोनीज़ लगा करके इसे बस सैंडविच मेकर में ग्रिल कर लेना है, सेक लेना है। ये रहा मेयोनीज़, थोड़ा थोड़ा मेयोनीज़ भी लगा दी हूँ ऊपर वाले ब्रेड में, और पहले से थोड़ी सी मैं टोमेटो सॉस भी लगा दी थी हल्का सा। इसे अच्छे से फिर हम ढक देंगे एक एक करके, और उसके बाद इसमें थोड़ा सा बटर लगाएंगे। बटर मैं अमूल का यूज़ करती हूँ क्योंकि वो अच्छा होता है, शुद्ध होता है। तो अमूल के बटर हल्का ऊपर नीचे में लगा करके और इसे फिर अच्छे से सैंडविच मेकर में ग्रिल कर लूँगी, सेक लूँगी। तो इसमें मैं डाल रही हूँ। सैंडविच मेकर में बनाना आसान होता है, कभी आप लोग भी ट्राई करना, और ज़्यादा महंगा भी नहीं होता है। आप इसे अमेज़ोन वगैरह से परचेज़ कर सकते हैं और बहुत testy भी बनता है। इसमें आप बना के खाओगे ना तो तवे पर बनाने में थोड़ी सी परेशानी भी होती है, जल भी जाता है। इसमें बहुत कम मिनट मतलब सेकंड में बन जाता है, यही मान के चलो आप।
अब यहाँ मेरा सैंडविच बन चुका है। वाह, देखो कितना क्रिस्पी लग रहा है ना, और खाने में बड़ा कुरकुरा सा लगेगा आप खाओगे तो। जनरली तो लोग प्याज, टमाटर वगैरह, धनिया पत्ती वगैरह दे करके बनाते हैं सैंडविच, बट मैं इस तरह भी बनाती हूँ। इसका भी टेस्ट काफ़ी बेहतर होता है, आप ट्राई करना और फिर मुझे बताना कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। आज के ब्लॉग में बस इतना ही, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.